ओम हरि ओम ओम सर्वमंगलमांगल्ये शिवे सर्वासाधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। जय श्री राम। साथियों नमस्कार। साथियों, Astrologer J.k Rai का यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। साथियों, यदि आप हमारे चैनल पर प्रथम बार उपस्थित हुए हैं अथवा हमारे वीडियो पहली बार देख रहे हैं, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बगल में बेल आइकन घंटी प्रेस कर लें, जिससे आपको नई नई बातें समय से पता चलती रहें, आप उनसे अवगत होते रहें। साथियों, इस वीडियो में मैं एक धार्मिक जानकारी देने दे रहा देने जा रहा हूँ और मैंने इसका प्रयोग भी किया है और इसमें सफलता प्राप्ति के चांसेस ज़्यादा रहे हैं। तो ऐसे कुछ ऐसे युवक हैं जिनकी शादी में विलंब हो रहा है, शादी में रुकावट पैदा हो रही है और सुलक्षणा और सुंदर पत्नी की कामना भी मन में है। तो साथियों, ईश्वर की इच्छा होती है, ईश्वर का आशीर्वाद होता है, तो हमारी जो समस्याएं होती हैं उनको दूर करके वो ईश्वर जो है और हमारी मनवांछित कामनाओं की पूर्ति करते हैं। बस आवश्यकता है भक्त को उसके सामने समर्पण करने की, जो है अपनी याचना करने की। हम जब कोई याचना करेंगे, आपने देखा होगा कि भिखारी से भिखारी भीख मांगते हैं लोगों से, तो लोग द्रवित होकर के उनको कुछ न कुछ भेंट स्वरूप दे ही देते हैं, भीख दे देते हैं। तो यदि हम ईश्वर से मांगेंगे तो ईश्वर हमको क्यों नहीं देंगे? सिर्फ हमको मांगना मांगना पड़ेगा। तो वैसे तो आप, आप भक्ति करते हैं, भक्त पहले से हैं, तो सो तुम जानहु अंतर्जामी पुरो मोर मनोरथ स्वामी। ये भी एक होता है कि आप कोई कोई कामना नहीं करते हैं और सिर्फ इतने कहते हैं सो तुम जानहु अंतर्जामी पुरो मोर मनोरथ स्वामी, तो मतलब तुम सब कुछ जानते हो प्रभु, मेरी मनोकामना की पूर्ति करो। तो मनोकामना पूर्ति कुछ तो हमने मांगना पड़ता है ना। तो मनोवांछित पत्नी प्राप्ति करने के लिए, विवाह में बाधाओं को दूर करने के लिए दुर्गा सप्तशती में अर्गला स्तोत्र के अंतर्गत मंत्र आया है, ओम पत्नी मनोरमां देहि मनोवृत्तानुसारिणीं तारिणीं दुर्ग संसार सागर से क्रोधवाम। इसमें माता से सुंदर सुलक्षणा पत्नी के लिए प्राप्त करने के लिए कामना की गई है और उनसे निवेदन किया गया है कि ऐसी पत्नी मिले जो मेरे वित्त के अनुसार, मेरे मेरे परिवार के अनुसार वो चले और वो हमारा इस इस संसार रूपी सागर से भव भव सागर से पार भी उतार दे। तो पत्नी चूँकि सहचरी होती है, उसके क्रियाकलापों पर हमारे पर असर पड़ता है, तो इसलिए अगर पत्नी सच्चरित हुई, सुलक्षणा हुई तो जीवन आपका सुख में रहेगा जो है। तो साथियों, ये इस मंत्र को, जिसे दुर्गा सप्तशती, दुर्गा जी का कोई आपके पास चित्र हो, कोई आपके पास मूर्ति हो, तो उन्हें आप तिलक लगा करके, फूल चढ़ा करके, अच्छा चढ़ा करके और दीप प्रज्वलित करके अपना जो है धूप दीप प्रज्वलित करके, और कम से कम प्रतिदिन आपको चाहिए कि ज़्यादा ना कर सकें तो कम से कम पांच माला तो अवश्य करें। और यदि आप अपने को असमर्थ पा रहे हैं कि हम नहीं कर पाएंगे, समय का अभाव है, तो किसी पंडित से यदि आप कराते हैं दक्षिणा दे करके, तो फिर भी आपको कुछ न कुछ तो उसका करना ही पड़ेगा। एक माला कर लें, कम से कम एक माला तो करना ही पड़ेगा आपको जो है। तो एक माला भी यदि आप करेंगे और, और माता से कामना करेंगे तो माता की इच्छा पूर्ति करेगी। और जब तक विवाह न हो जाए तब तक आप उसको पीछा नहीं छोड़ना है। प्रतिदिन एक माला जप करते रहें। यदि स्वयं करने वाले हैं तो पांच माला करें, और यदि किसी पंडित से कराते हैं तो पांच माला पंडित जी करेंगे तो एक माला आपको भी करना पड़ेगा। तो इस तरह से आप जप करेंगे और जब तक विवाह का तय न हो जाए तब तक आपको यह क्रिया प्रतिदिन करनी है। और यदि ये सब संपन्न होने के कगार पे आ रहा है, कोई दिक्कत और हो रही है, तो आप किसी पंडित से, विद्वान से समय ले करके और दुर्गा सप्तशती के कम से कम बारह पाठ, तो तेरह पाठ करावें, तेरह अध्याय होते हैं, तेरह पाठ करावें और उसमें संपुट लगवावें जो है कि वो पत्नी मनोरमाम देही मनवृत्तां सारणीम तारणीम दुर्ग संसार सागर सकल तो भाग साथियों, माता की कृपा से आपको आपकी मनवांछित पत्नी प्राप्त होगी और विवाह की जो बाधाएं होंगी वो दूर होने लगेंगी। तो आशा है कि यह जानकारी आपको अच्छी लगी अच्छी लगी होगी और आपको जो आपकी समस्याएं होंगी उनको उनसे माता भगवती दूर करेंगी। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नए विषय पर, तब तक के लिए नमस्कार। आपने हमारे वीडियो को शुरू से अंत तक देखा, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, साधुवाद।